भारतिय टीम ने जब बांगलादेश की टीम के गुरूर को तोड़ते हुए सूपर आठ के इस मुकाबले में शांदार जीत हासल कर सेमी फाइनल में लगभग अपनी जगा बनाई तो आस्ट्रेलिया दिगजो ने भारत की आलोचना में कोई भी कसर नहीं। छोड़ी भारत को लेकर हैरान कर देने वाले बयान आस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाडियों ने दिये जिन्हें सुनकर आपका भी खून खौल जाएगा तो चलिए बताते हैं पूरी खबर के बारे में लेकिन अगर आप भी चाहते हैं कि भारतिय टीम इस वर्ल्ड कप को जी उसके बाद रुशब पंथ ने 24 गेंद में 36 रन बनाए टीम इंडिया लगभग 12 ओवर में 110 के पास पहुँच चुकी थी और उसके बाद जिम्मेदारी उठाई हार्दिक ने अंत में सिर्फ 27 गेंद में सभी गेंद बाजों का धागा खोलते हुए 50 रन जोड दिये और वह भी नाबाद उन्होंने अपनी इस पारी में 4 चौके और 3 शांदार छक्के भी लगाई जिसके चलते भारतिय टीम 196 रन की स्कोर तक पहुँचने में काम्याब रही भारत की मजबूत गेंद बाजी को देखी स्कोर पहाड समान नजर आ रहा था और ऐसा हुआ भी हार्दिक पांडिया ने टीम इंडिया को पहली सफलता भी दिलाई दास को 13 रन के स्कोर पर आउट कर भारतिय टीम को खुशी का मौका दिया उसके बाद बाकी गिंद बाजों ने बांगलादेश की टीम को अपने शिकंजे में कसलिया कुलदीप यादव ने सिर्फ 4 ओवर में 19 रन देकर 3 विकेट लिये तो बुम्रा ने 4 ओवर में 13 रन देकर 2 विकेट अपने नाम किया बता दे की बांगलादेश की टीम को 1-46 रन के स्कोर पर रोक कर टीम इंडिया ने इस मुकाबले में 50 रन से जीत हासल कर लिए सबसे पहले तो रिकी पोंटिंग का भारतिय टीम की जीत के बाद बयान सामने आया उन्होंने कहा भारत सिर्फ कमजोरों के सामने ही जोर आज माता आया है जब उसका सामना आस्ट्रेलिया जैसी टीम के साथ होगा तो यकीनन भारत की टीम घुटने टेक देगी इस वर्ल्ड कप में अगर देखा जाए तो भारत का अभी तक किसी भी मजबूत टीम से मुकाबला हुआ ही नहीं है सभी कमजोर टीम को ही इन्होंने हराया है जिसमें अमेरिका, आयरलेंड, पाकिस्तान और बांगलादेश शामिल है आस्ट्रेलिया से जीतना मुझे नहीं लगता भारत के बस में है मैथ्यू हेडन ने इस बीच कहा कि आस्ट्रेलिया हमेशा से ही क्रिकेट पर राजा की तरह विराज मान रहा है भारत की जीत की बात की जाए तो शुरुआत अच्छी रही है लेकिन अंत बेकार होने वाला है क्योंकि आगे चलकर उन्हें आस्ट्रेलिया के सामने मुकाबला खेलना है और आस्ट्रेलिया वह टीम है जिसने हमेशा ICC टूर्नामेंट में भारत को बुरी तरह से धूल चटाई है और भारत कमजोर टीम को हराकर यह ना समझे की वह इस बार वर्ल्ड कप जीत लेगा फिर एक बार भारतिय टीम को फाइनल मुकाबले में हराकर हम दूसरी बार विजेता बनेंगे एडम गिलक्रिस्ट ने तो कहा जिस तरह की बल्लेबाजी और गेंदबाजी भारत अभी कर रहा है और कोशिश रहेगी की बुमरा के घमन को तोड़ा जाए साथी हमारी टीम इस मुकाबला को जीतेगी इस तरह से आस्ट्रेलिया के दिगजों ने भारत की आलोच ना करी लेकिन आप सभी को क्या लगता है इस बार भारत और आस्ट्रेलिया में कौन सी टीम जीतेगी कमेंट सेक्शन में बताईए